हाय गाइस, मेरा नाम diptanu, आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। दोस्तों, आप लोगों के मन में 6 अक्टूबर आते ही एक सवाल बहुत ज्यादा आ रहा है, अब इन स्ट्रीम एड का क्या होगा, अब facebook monetization का क्या होगा, क्योंकि 6 अक्टूबर से फेसबुक इन स्ट्रीम एड यानी कि एड ब्रेक का जो टर्म्स एंड पॉलिसी है उसको अपडेट कर देगा और उसका क्या कुछ इफेक्ट क्रिएटर के जिंदगी में आने वाला है। और आज है वो 6 अक्टूबर, आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हो मेरा वीडियो कब आएगा, कब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो टर्म्स अपडेट हुआ है इन स्ट्रीम एड का वो facebook monetization पे कैसे प्रभाव डालेगा या फिर कैसे प्रभाव डाल रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किए देरी। सबसे पहले बताना चाहूंगा कि Facebook के जो इन स्ट्रीम एड वाला हिस्सा है यानी कि एड ब्रेक का जो हिस्सा है, यानी कि Facebook के वीडियोस पे जो एड लगता है उसका जो हिस्सा है, उस हिस्से पे Facebook ने अपने टर्म्स पॉलिसी को अपडेट कर दिया है जो कि इफेक्टिव हो रहा है 6 अक्टूबर यानी कि आज से। और यहाँ पे Facebook का सीधा सीधा कहना है, if you don't follow the terms for in stream ad you may not eligible to receive pay out, any pay out, कोई भी पे आउट आप रिसीव नहीं करोगे इन स्ट्रीम एड के हवाले से अगर आपने Facebook के जो न्यू टर्म्स पॉलिसी है इन स्ट्रीम एड के उसको फॉलो नहीं करते हो। और ये आज यानी कि 6 अक्टूबर से जारी होना शुरू हो जाएगा। अब बात ये आ रहा है भारत पे जो क्रिएटर बैठे हुए हैं वो कह रहे हैं अभी तक इसका कोई असर दिखने के लिए क्यों नहीं मिल रहा है सर, आज तो 6 अक्टूबर हो चुका है। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूंगा भारत पे भले 6 अक्टूबर हो चुका है, यूएस पे होना अभी बाकी है, क्योंकि वहां पे दोस्तों हम लोगों के साथ टाइम डिफरेंस है, तो उन लोगों का अभी 6 अक्टूबर आना थोड़ा बाकी है। तो इसीलिए मैं कहूंगा ये जो अभी चेंजेस होगा इस अपडेट के वजह से वो इफेक्टिव होने को थोड़ा सा समय बाकी है, मगर इफेक्टिव होने पे ही आपको पता नहीं चलेगा तुरंत इसका क्या असर होने वाला है, धीरे धीरे पता चलेगा। मगर यहाँ पे जो कुल मिला के इस टर्म्स एंड पॉलिसी के चेंज के वजह से असर होगा वो होगा मेजरली डुप्लीकेट कंटेंट क्रिएटर के ऊपर। अब आप सोच रहे होंगे इस अपडेट के वजह से क्या कुछ हो सकता है या फिर क्या कुछ होगा, क्या आगे चल के इन स्ट्रीम एड से क्रिएटर्स को पैसा नहीं मिलेगा। तो मैं कहना चाहूंगा आज 6 अक्टूबर है और यहाँ पे देख सकते हो लास्ट 7 डेज का जो अर्निंग है इस पेज का 2.48 के है, यानी कि 2000 से भी ज्यादा का डॉलर इस पेज ने ऑलरेडी लास्ट 7 दिन में अर्निंग कर चुका है। तो इसका सीधा सीधा मतलब है जो ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर है उनके लिए ये अपडेट हो सकता है सबसे अच्छा अपडेट उभर के निकले। ये Facebook एक फिल्टर सेट कर रहा है अपने प्लेटफॉर्म में ताकि जो इन ऑथेंटिक एंगेजमेंट जनरेट करके पैसा कमा रहा था इन स्ट्रीम एड से वो भी duplicate content, reuse content, repurpose content, वो सबको खत्म कर पाए। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूंगा, अगर बहुत सारे नॉन क्रिएटर जो शेयरिंग को हथियार बना के पैसा कमा रहा था, उनके ऊपर ये अपडेट का असर जरूर देखने के लिए मिलेगा। जो content creator duplicate content use करके Facebook से पैसा कमाने के लिए सोच रहा था, उस पर जरूर असर दिखने के लिए मिलेगा। मगर ओरिजिनल कंटेंटर जो कि एक नीश को पकड़ के कंटेंट क्रिएट कर रहा है, उनका डॉलर बढ़ेगा, घटेगा नहीं। ये हमने ऑलरेडी ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया है। भले आप लोगों के समय समय पे व्यूज कम ज्यादा होता रहे, मगर अर्निंग जो है वो ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर का बढ़ेगा। ये मैंने ऑलरेडी ऑब्जर्व किया, तभी आप लोगों को बता रहा हूं। अब ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर, इसका मतलब ये नहीं कि एक ही पेज पे किसी भी कैटेगरी का कंटेंट हम पेज पे डाल दे और अर्निंग बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं होगा बॉस। अभी ना एक नीश पकड़ के चलना पड़ेगा, एक ही कैटेगरी पे आपको कंटेंट लगातार डालते रहना पड़ेगा, तभी जाके आपका डॉलर बढ़ेगा। अगर आप लोग मल्टीपल कैटेगरी में एक ही पेज पे कंटेंट क्रिएट करोगे तो फिर आगे चल के हो सकता है आपका अर्निंग थोड़ा बहुत गिर जाए। और न्यूज पेज और मेडिकल जितने भी कैटेगरी में पेजेस है उस पे रिकमेंडेशन थोड़ा कम हो जाएगा Facebook के अपडेट के वजह से। तो हो सकता है उन कैटेगरियों में थोड़ा सा अर्निंग कम दिखने के लिए मिले एज कंपेयर टू जो कि एक ही स्पेसिफिक कैटेगरी में कंटेंट बनाते हैं, क्योंकि न्यूज कैटेगरी में बहुत अलग-अलग टाइप का न्यूज बनता है, तो वहां पे मल्टी टाइप का कंटेंट जो है जनरेट होता है, मल्टीपल कैटेगरी में कंटेंट डाला जाता है, खेल कूद से जुड़े, क्राइम से जुड़े, बहुत कुछ। यहाँ पे हो सकता है अर्निंग गिरे। मेडिकल वाला कंटेंट को रिकमेंड नहीं करेगा Facebook, उस वजह से अर्निंग गिरेगा। अगर यहाँ पे बताना चाहूंगा, जो आप लोग एक पर्टिकुलर कैटेगरी में कंटेंट क्रिएट करने वाले हो, जैसे फूड से रिलेटेड, मेकिंग से रिलेटेड, ऐसे कैटेगरियों में अर्निंग और ज्यादा हो जाए। तो यहाँ पे दोस्तों घुमा फिरा के कहूं तो ये अपडेट के वजह से ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर को उतना असर नहीं होगा जितने कि डुप्लीकेट, रीयूज, रीपर्पस कंटेंट पे काम करने वालों को होगा। स्पेशली जो शेयरिंग करके थोड़ी ही टाइम पे बहुत ज्यादा व्यूज लेके आते हैं पेज पे, या फिर कोई भी इनवैलिड वे में पैसा कमाने की कोशिश कर रहा है, उनको जरूर डिफिकल्टी होगा। अब डिफिकल्टी होगा तो इसका क्या प्रैक्टिकल एग्जांपल हो सकता है, तो एक प्रैक्टिकल एग्जांपल मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा। जैसे कि अभी देखो पे आउट पे से फॉर एग्जांपल आप लोगों ने तीस हजार डॉलर इनकम कर लिए हैं डुप्लीकेट वे को यूज करके, या फिर इनस्ट्रीम एड के जो टर्म्स है उसको ना मानते हो, फिर आप अर्निंग तो कर लोगे मगर अर्निंग जो है अनयूजुअल एक्टिविटी के वजह से अटक जाएगा। फिर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करने के लिए बोला जाएगा और आप आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कितना बार भी कर लो, Facebook आपके पेमेंट को पेड नहीं करेगा। वो इनवैलिड एक्टिविटी भी हो सकता है, अनयूजुअल एक्टिविटी भी हो सकता है। और ये सब होगा जब आप आपके पेज के कंटेंट को आर्टिफिशियली बूस्ट करने की कोशिश करोगे, वो भी कम समय में, heavy sharing, multi level of sharing, या फिर कोई भी इनऑर्गेनिक वे में जो कि Facebook उसको मानता नहीं है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, क्लोन आईडी क्रिएट करके भी फॉलोअर्स बना लेते हैं पेज पे, डुप्लीकेट प्री रिकॉर्डेड वीडियो लगा के भी वॉच टाइम कंप्लीट कर लेते हैं। उस तरीके के जो भी पेजेस होंगे जो कि इन स्ट्रीम एड के पॉलिसी रूल्स गाइडलाइन को फॉलो नहीं करेगा, उसका अर्निंग Facebook पे नहीं करेगा। तो फिर हो सकता है Facebook वो अमाउंट को आपके द्वारा गया अर्न किया गया अमाउंट को खुद के पास रख लेगा, नहीं देगा आपको। ये होने वाला है इस अपडेट के बाद। आप लोगों का क्या कुछ सोच विचार है इस टॉपिक पे, जरूर comment सेक्शन में comment करके बताना। मिलता हूं अगले वीडियो के साथ, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मैं दोस्तों, बाय।